आज मैं आपके लिए कम बजट में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेकर आ गई हूँ, जिसे आप दिवाली पे, होली पे, कोई से भी फेस्टिवल पे बनाकर आप इसको खा सकते हैं, जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही कम रेट में बनकर तैयार हो जाती है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना।
स्वागत है आप सभी का Swati ki Desi rasoi में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने एक मोटे तले की कढ़ाई ले ली है, जिसमें मैंने आधा कप इसके अंदर देसी घी ऐड कर दिया है। तो चलिएगा, आज की जो हम रेसिपी बनाएंगे वो हम suji से बनाएंगे। तो मैंने ये एक कप बारीक वाली suji ले ली है। अगर आपके पास मोटी वाली suji है तो आप उसको एक बार मिक्सर में ग्राइंड करके भी ले सकते हैं। बस आपको पाउडर नहीं बनाना है suji का, मतलब थोड़ी सी दानेदारी होनी चाहिए, तभी आपकी जो burfi है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो चलिएगा, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे और हमें चलाते हुए भूनना है इसको, क्योंकि अगर ये आप इसको छोड़ देंगे तो थोड़ा इसे लगने का डर रहता है। तो देखिएगा, चलाते चलाते मुझको पाँच से छः मिनट हो गए हैं और suji का कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, आप देख ही सकते हैं। तो मैंने मोटे तले की कढ़ाई इसलिए ली है क्योंकि suji जो है जल जाती है, जो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती है। तो चलिएगा, मैंने suji को ना भून के एक साइड रख दिया है। फिर मैंने एक फ्राई पैन ले लिया जिसमें हम चाय बनाते हैं। तो जिस कप से हमने suji ली थी उसी कप से हमने वन थर्ड चीनी ली है। तो चलिएगा, अब मैंने उसके अंदर आधा कप से भी कम जो है पानी डाल दिया है। मतलब मैंने वन थर्ड चीनी ली थी और उससे भी कम मैंने इसके अंदर पानी डाला है। एक चम्मच मैंने इसके अंदर इलायची का पाउडर ऐड कर दिया है। तो चलिएगा, अब हम इसको अच्छी तरीके से घोल लेते हैं। तो हमें कोई इसका तार वाला, मतलब तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, बस इस तरीके की चाशनी चाहिए कि बस थोड़ी जिस तरीके से तेल होता है ना चिपचिपा, बस उस, उस तरीके से चाहिए। तो चलिए, हमारी चाशनी बन चुकी थी। फिर हमने गैस के ऊपर suji को रख दिया। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर ये डालते रहेंगे। तो देखिएगा, अब हम इसको पका लेंगे। तो मैंने ये दो से तीन चम्मच मिल्क पाउडर लिया है। इससे क्या होगा, इससे बिल्कुल मावे जैसा टेक्सचर आता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वाद आता है। तो अब चलिएगा, हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से इसको पका लेंगे। तो मैं इसके अंदर एक चम्मच देसी घी और ऐड कर देती हूँ। इस टाइम पे देसी घी ऐड करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, मतलब बहुत ही अच्छे से टेक्सचर आ जाता है इस टाइम पर। तो चलिएगा, हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे जब तक ये थोड़ा सा एक इकट्ठा नहीं होने लगता है तब तक हम हमें इसको पकाना है। तो चलिएगा, ये इसने जो है इकट्ठा होना स्टार्ट कर दिया है। तो अभी हम इसको इसको चेक करके देख लेते हैं। तो एक प्लेट पे निकाल के रख देंगे हम इसको, थोड़ा सा ठंडा करके हम इसको चेक करके देखेंगे। तो देखिएगा, डो जैसा बनना स्टार्ट हो गया है। तो चलिएगा, मैं देख लेती हूँ इसकी गोली बन रही है या नहीं। तो देखिएगा, इसकी अच्छी तरीके से गोली बन रही है, तो इसका मतलब ये जमने के लिए तैयार है। तो चलिएगा, मैंने एक थाली के ऊपर आधे आधे थाली में मैंने इसके अंदर देसी घी लगा लिया है। तो अब मैंने जो इसका जो बैटर बना के रखा था, अब मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है।
अब जो एक्स्ट्रा जो उसमें चम्मच में लग रहा था हम उस स्पैचुला से उसको भी हटा देंगे, क्योंकि कुछ भी चीज़ वेस्ट नहीं करनी है। तो हम इसका भी हटाकर मैंने इसको निकाल लिया है। तो चलिएगा अब इसको स्पैचुला से मैंने फ्लैट कर दिया है। तो इस टाइम पर आप इसमें काजू, बादाम, पिस्ता कुछ भी लगा सकते हैं, क्योंकि ड्राई फ्रूट इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मैंने कुछ ये बादाम काट के रखे थे लंबे लंबे पीसेस में, तो मैंने इसके अंदर ये लगा दिए। इस टाइम पर इस लगाना अच्छा होता है क्योंकि सेट हो जाते हैं। तो चलिए अब आधा से एक घंटा के लिए हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे। तो पंद्रह मिनट बाद मैं इसके अंदर कट लगा दूँगी, क्योंकि फिर बाद में बहुत ज़्यादा जम जाती है तो काटने में प्रॉब्लम होती है। तो चलिए अब हम इसके अंदर कट लगा देते हैं। तो आज मैं इसको डायमंड शेप में काटूंगी, आप चाहो तो इसको स्क्वायर शेप में भी काट सकते हैं। तो देखिएगा आप अपने मन मुताबिक इसके पीसेस को कट कर सकते हैं। तो मैंने इसके ना ही ज़्यादा बड़े पीस रखे हैं ना ही छोटे पीसेस रखे हैं, मैंने इसको डायमंड शेप में काट लिया है। तो चलिएगा अब मैंने इसको रेस्ट करने के लिए रख दिया था फिर पंद्रह मिनट के लिए, और अब मैं दिखा देती हूँ आपको कि अच्छी तरीके से ये निकल रही है। मैंने क्या करा था, थोड़ी सी इसको आँच लगा दी थी गैस के ऊपर रख के, ताकि ये अच्छी तरीके से निकल सके। तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं अगर आपकी burfi नहीं निकलती है तो अच्छे से। तो देखिएगा कितनी ज़्यादा टेस्टी हमारी burfi जो है बनकर तैयार हो गई है। तो देखिएगा मैंने आपको तोड़ के दिखा दिया है कि अच्छी तरीके से टूट भी रही है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि आगे को मैं जब भी कोई वीडियो डालूं तो वो आप तक पहुंच जाएं। क्योंकि बेल आइकन प्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब भी हम वीडियो डालते हैं तो उसके नोटिफिकेशन आ जाता है अगर आप बेल आइकन प्रेस कर देते हैं तो। तो ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस को देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा, इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिएगा। तो चलिएगा फिर मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।